नमस्कार, Live Bihar देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं स्नेहा गुप्ता। बिहार के चर्चित आईएएस अधिकारी संजीव हंस की रात बेऊर जेल में कटी तो दूसरी तरफ Gulab Yadav की रात तिहाड़ जेल में कटी। आपको बता दें, लगातार इन पर ईडी ने अपना शिकंजा कस ही रखा था और देर रात इनकी गिरफ्तारी हो गई है। बिहार के चर्चित आईएएस अधिकारी व ऊर्जा विभाग के पूर्व प्रधान सचिव संजीव हंस और पूर्व विधायक Gulab Yadav पर शिकंजा कसते हुए ईडी ने शुक्रवार को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं राजद के पूर्व विधायक Gulab Yadav को भी देर शाम ईडी ने गिरफ्तार कर ली। अधिक संपत्ति और पद के दुरुपयोग के आरोप में ईडी ने संजीव हंस को गिरफ्तार किया है। संजीव हंस की गिरफ्तारी उनके पटना स्थित सरकारी आवास से हुई। Gulab Yadav को दिल्ली स्थित एक रिसोर्ट से गिरफ्तार किया गया। पूर्व विधायक Gulab Yadav को आज ईडी पटना लाएगी। संजीव हंस लगातार जो ईडी के शिकंजे पे थे, आपको बता दें कि संजीव हंस को 29 अक्टूबर तक ईडी हिरासत में रखने का आदेश दिया है। संजीव हंस को बेऊर जेल भेज दिया गया है। संजीव हंस की रात बेऊर जेल में कटी है। बता दें कि संजीव हंस और पूर्व विधायक Gulab Yadav के खिलाफ जुलाई महीने में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत मामला दर्ज किया गया था। उनके पटना, झंझारपुर, पुणे, मुंबई सहित कुल 21 ठिकानों पर छापेमारी चली थी। बिहार की विशेष जांच इकाई ने भी हंस और पूर्व विधायक के खिलाफ अधिक संपत्ति का मामला दर्ज किया था। सितंबर में संजीव हंस के खिलाफ अवैध तरीके से कमाई से जुड़े मामले का खुलासा हुआ। ईडी के अनुसार संजीव हंस ने मोहाली और कसौल में करोड़ों की बे, बेनामी संपत्ति खरीदी है। संजीव हंस ने पंजाब के मोहाली में ज़मीन का एक बड़ा प्लॉट और मोहाली के कसौली में चार आलीशान विला खरीदे हैं, जिसको जिसे बेईमान संपत्ति बताया जा रहा है। और सीधे तौर पे जिस तरीके से ईडी ने इन दोनों पर शिकंजा कस लिया है और इन दोनों की गिरफ्तारी हो गई है। IAS Sanjeev Hans सरकार के दुलारे भी थे और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के काफ़ी करीबियों में से भी जाने जाते हैं। उनकी रात बेऊर जेल में कटी है और 29 अक्टूबर तक वो बेऊर जेल में ही रहेंगे। तो दूसरी तरफ Gulab Yadav की रात जो है तिहाड़ जेल में कटी है। तो देखिए, ईडी ने इन दोनों पर शिकंजा कस लिया है। अब देखना होगा कि इन दोनों का आखिरकार क्या होगा। पिछली बार जब ईडी ने छापेमारी की थी तो ना संजीव हंस के पास से कुछ मिला था, ना ही Gulab Yadav के पास से। जब हमने Gulab Yadav से बात भी की थी तो उन्होंने कहा कि हमारे घर से उनको कुछ नहीं मिला, सिर्फ हमने दो मोबाइल उन वो अपने साथ लेके गए, क्योंकि उनका कहना था कि जब हम आए हैं तो कुछ तो लेके जाएंगे। सीधे तौर पे उन्होंने कहा था। इसके साथ ही आपको बता दें कि अगले साल विधानसभा है और आगे में ही उपचुनाव है और उस बीच ईडी ने जो बड़ा एक्शन किया है, इसका परिणाम क्या होता है? क्योंकि अंबिका यादव जो कि Gulab Yadav की पत्नी है, उनकी भी चर्चाएं थी चुनाव लड़ने की और इन सारे मामलों के बीच अब पेच फंस चुका है, ईडी ने शिकंजा कस लिया है। अब ईडी की कार्रवाई शुरू हो चुकी है। एक की रात बेऊर में कटी तो दूसरी की रात तिहाड़ जेल में। तो देखना होगा आगे क्या कुछ होता है। आप बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।